नमस्कार मित्रों नमस्कार आप सबका हमारे चैनल में स्वागत है शिव महिमास्त्रोतम पुष्टक के रचाईता पुष्पदंताचारे गंधरो के रजात्रे वे परम शिव भक्त होने के होने से प्रद्द नियमित शिवार्चन करते थे दैवी सकती से संपन होने की कारण वे अध्रिस्य होने में सक्षम थे ये छिपकर प्रमोद राजा के उद्द्यान से पूजा के लिए नित्य अपुष्प ले जाये करते थे वाटक्या के रक्षक इसकृति को समझ नहीं पाते थे अचानक एक दिन विह पूष्प गयाब हो जाते हैं राजा ने विचार किया इसमें कोई दैवी सकती काम कर रही है अता जब तब उस दैवी सकती को कुंठित नहीं किया जाएगा तब तक यह चोरी बंद नहीं हो गी ऐसा विचार कर राजा ने पूष्प हरन होने वाले मार्ग पर बिलो पत्र पूष्प जला दी शियो निर्माल्य छुडवा दिया दोसरे दिन गंधर्व राज भोल से शियो निर्माल्य का उलंगन कर पूष्प चैन तो किया पर अपराध वस दैवी सकती शिन हो जाने के काराण ओड़ना सके वे विचार करने लगे कहीं शियो पूजन में गड़ब कि इसी के उलंगां से मेरी दैवी सकती का रास हुआ है जिसके कारण मैं अद्रिश होकर उर्णे में असमर्थ हो रहा हूं उन्हा दैवी सकती की प्राप्ती के लिए गंधर्व राज में आशुतोष भगवान शियो जी की जो इस्तुतिक वहीं शियो महिमना श्त्रोत के न अपने नियमित अस्थान पर पहुँच कर भगवान संकर का भक्ति भाव से पूजन किया भगवान शियो की प्रसनताहित यह इस्तुत बड़ा ही उपयोगी है खोई हुई सकती को पुना प्राप्त कराने वाला है इसने संदेह के लिए कोई अस्थान नहीं है इस इस्तुत के पाठ से पाठकों को अपना कल्यार साधर करना चाहिए श्री हरी श्री पुष्पधन्त बिरचित श्रीव महीम नह स्त्रोता हिंदियन वाद जहित महेम्नह पारंते परंबिदिशो यदा अध्यस द्रिसी इस्तुतिर ब्रह्मादे नामपी तदवसरन्नास्त वैगिरह अथावाच्यह शर्वह स्वमती परिणामा वधेग्णन ममापेश इस्तोत्रेहर नीर्पवाद परिकरह गंधरो राज पुष्पतंद भगवान संकर की तुति के उपक्रम में कहते हैं हिपाप भरण करने वाले संकर जी आपके महिमा के आरपार ग्यान से रहित सामान अल्प ज्यानवान व्यक्ति के द्वारा की गई आपकी तुति यदि आपके स्वरूप महात्म वाड़न के अ सभी लोग अपनी अपनी बुद्धी की सक्ति के अनुसार इस्टुति करते हुए उपालभ्य के योग्या नहीं माने जाते तब मेरा भी इस्टुति करने का यह प्रयास अपवाद रही थी होना चाहिए यह प्रका प्रयास खंड़नी यह नहीं है अती तह पंथानम तौच महिमा वांग मन सयो रत दव्या वृत्यायम चकीता मभी धत्ति सुरुति रभी सकस्त इस्टुत अब्यह कती विध गुळा कस्य विशया पदेत्वार वाचीने पतती नमाह नमनह कस्या नवचह आपकी महिमा बाड़ी और मन की पहुंच से परे है आपकी उस महिमा को वेद भी आश्यर चकित भैवीत होकर निसेद्य मुखेन नेती नेत कहते हुए आसाय रूप में वर्णन करते हैं फिर तो ऐसे अचिन्त महा महिमा मैं आप किसकी इस्तुति के विशय वर्ण हो सकते है अर्थात किसी किस्तुती तदर्थ समर्थ नहीं हो सकती क्योंकि आपके गुण न जाने कितने प्रकार के हैं अर्थात अनन्त हैं फिर भी है प्रभो नमीन परम रमडी आपके शगुण रूप के विशय में वर्णन के लिए किसका मन आसकत नहीं होता और किसकी बाड़ी उ करवाणन में लगा देते हैं मधोस्फीतावाच परमम्रितम निर्मीतवत अस्तव ब्रह्मन किम्वागपी शुर्गूरोर विश्मया पदम ममत्वेताव वाडिम गुण कथन पूडेन भवत हुनामे तियर्थेन श्मिन पुर्मधनम भुद्धिरव्या वसिताव हे भगवन मधूसे रिक्त सी अत्यंत मधुरियम परमुत्तम अम्रित रूप बेद वाडि की रचना करने वाले देवारी देव ब्रह्म देव की वाडि भी क्या आपके गुण को प्रकाशित करा आपके चमत कृत कर सकती है कदापिने फिर भी है त्रिपुरारी मेरी जनित पुन से अपनी इस मलेर वासना से भरी अतियों अपवित्रवाणी को पवित्र करने के लिए ही आपके गुण कथन के द्वारा की जाने वाले इस्तुती के विशय में उद्यत है नकि अपने इस्तुती कवसम से आपकाम रंजन करूंबा या मेरा अश्प्राय है तवेश्ववर्यम्यतत जजगदुताय रक्षा प्रलयकृत त्रैवस्तु व्यस्तं तेश्रेशु गुण भिन्नाना सुतनुशु अभव्यानाम अस्मिनंबर्दं रमणिया मर्मणिं विहंतुं व्याक्रोंसिंबिद धतै है के जडधिया हे भर देने वाले स्योजी आप विश्व की श्रिष्टी पालानियम संहार करते हैं ऐसा रिगवेद जुरुवेद सामवेद वेत्रै निश्कर सुरूप से वरण करते हैं इसी प्रकार तिनों गुणों से विभिन त्रिमूर्थियों ब्रम्हा विष्टु महेश में बटा ह हुआ जो इस ब्रह्मांड में आपका हुआ रख्यात रशनात्मक पलना पालनात्मक्यम संहारात्मक का इस्वर है उसके विशय में खंडन करने के लिए कुछ जड़ गुद्धी अकल्यान भागी मंदू अभागो नाश्ट को मनोहर लगने वाले और वास्त्व में असोभन निया हानक्यारक बेर्थका मिध्या प्रलाप पकवाद उखाते हैं की मिह किमकायह सखलू की मुपायस्त्री भुनव की माधारोधाता थ्रीजती की मुपादनाईतिच अताकायरेश्वर्याई तवययन वसर रदुसस्थो हत धिया गुतरक वयमकान सिन्यमूख रयती मुखाय जगत है वरत भगवन वविधाता प्रिभुवन का निर्मार करता है तो उसकी कैसी सिष्टा होती है उसका स्वरूप क्या है फिर उसके साधन क्या है आधार अर्था जगत का उपादान कारण क्या है इस प्रकार का कुतर सब्तर को से परे अचिन तैस्वरवाले आपके विशयमी निराधार याम नगड़ अप्यक्षित होता हुआ भी सांसारिक साधारन जनों को भ्रह्मे डालने के लिए कुछ मुर्गों को मुर्खों को वाचाल बना देता है अजन्मानों लोकाह किमवय ववन्तोयपी जगता मधेश्ठातारं किम्भववे धिरना दृत्या भवते अनीशो वाकुर्यादभूवन जननेकह परिकरू यतू मंदास्त्वाम रत्यामर्वर संसेरता इमें हे दे उस्रेश्ठ अवय वाले सरीरधारी होते विए भी ये लोक क्या बिना जन्मिके ही हैं नहीं कदापी नहीं क्या विस्ष्व कि स्रिष्ठी पालन संहारात क्रियां भी बिना अधिष्ठान करता कि माने संभव हो सकती है या इस्वर के बिना कोई सामानेजीव ही अधिष्ठान या करता हो सकता है नहीं वे जड़ बुद्धी संका करते हैं, अता हुए बड़े अभागी हैं। रिक यजू साम, इवेद, सांक साथ, रियोग साथ, पासुपत मत, भैसनों मत, आज विन्न मत, मत अंतर हैं। प्रकार सभी मतानु आई आपके ही पास पहुंशते हैं। माउक्षह खटवांगं, परुशूर जिनंभस्म पणिना, कपाल चेती यतत्वं बरद, तंत्रू पकरणं। सुराश्ताताम्रिधी ददतीच भवद, भुप्रणी हिताब, नही स्वात्माराम। ब्रदानी संकर, बुढ़ा वैल, खटिये का पावा, खरसा चर्म भस्म, सर्पकपाल, बस इतनी ही आपके कुट्रों पालन की सामगरी है। फिर भी इंद्राज देवताओं ने आपके क्रिपाकटाक्ष से उन अपनी बेलक्षन तुलनी सम्रिद्धियों भोगों को प्राप्त किया है। किन्तु आपके पाथ भोगों की कोई वस्तु नहीं है क्योंकि विशय वासना रुपी, म्रिगत्रिष्णा, स्वरूब भूसय, चैतन्य, आत्मा, राम में रम्न करने वालों को ब्रहमित नहीं कर पाती है। द्रुवम कस्चितं सर्वा सकल पराष्ट्व द्रुवमीदा, परओ ध्रव व्याद्रवे, जगती गदती व्यास्ता, विशय समस्ते अप्पे तस्मिनं पुर्मधनं तैरे। कोई वादों से आश्या चकित साम है, उन्हीं वादों इस्तुती प्रकारों से पुर्मधन पुर्मधन तैरे। करता हुआ, लज्जित नहीं हो रहा हूं, क्योंकि मुखरता वाचलता ध्रिष्ट होती ही है, उसे लज्जा कहां। तवैस्वर्यम यदना जेदू परी बिरिंचे चारहर। रे रधा परिच्य चेत तो याता वनला मन लस्कंध वा भूशा ततो भक्ते रत्धा भर गुरू गुर्ण अध्भ्याम गिरेश यता स्वयम तस्तेता भ्याम तो कि मनू ब्रेता त्रेन फलते। हे ग्रेश अगनी इस्तम की समाना आपका जो लिंगा का आरता है जैसरूप ऐस्वर प्रकट हुआ उसकी ओर छोर जानने के लिए उपर की ओर ब्रह्मा था नीचे की ओर विष्णू बड़े प्रयतन से गए पर वे दोनों हुई पार पाने में असमर्द रहे तब उन दोनो हो ने स्रद्धा भक्ती प्रवक्त की आपकी सिवास्तम क्या हली हुथ नहीं होती अर्ठात अवस्या हली भूत होती है आयत नाध्या पाध्या त्रिवुन्म वैर अभ्यतीत करम दसाश्यो यद बाहुन भृत रणकंडू पर्वसान सिरा पद्मसे स्वेडी रचित चरणां भोरू हविले श्त्री राया श्त्वात्मा भक्ते श्त्री पूर्वर विश्पूर जेत मीदम फेत्र प्रारी दस्मुक रावने तीनों भुनों का निश्कंटक राज बिना प्रेत नयाज प्राप्त कर जो अपनी भुजाओं की युद्ध करने की खुजलाहट न मिटा सका भट मिला ही नहीं यहां आपके चरण कमलों में अपने दस सिर्रुपी कमलों की बली प्रदान करने में प्रभीत्र आप में अब चल भक्ती का प्रही प्रभाव है अमुष्यत्वत्षिवाशमीध गंसारं मुजवनं बलात कैलासे अपित्वध धीवस्त बिक्रे मयत अलभापाताली अप्यलस चलितांगोष्ठ सीरसी ततिष्ठात्वयासे जाद्रुः मुपचीतो मुह यती खला चिव महें निश्त्रुत हेत्र पुरारी आपकी सिवासे रामण की बोजाव में सक्ति प्राप्त वी थी अभिमान में आकर वह अपना भुजबल आपके निवास अस्थान कैलास के उठाने में भी तौलने लगा पर आपने जो पैर के उठे की न है कि नीचे ब्यक्ति नीचे ब्यक्ति सम्रुद्धी को पाकर मोह में फच जाता है और प्रितग्ध हो जाता है यद्रिद्ध सुत्रामणु बर्द परमोच चैरती सती मधस्चक्रेबाणा परिजन विधेया त्रिभुवना नताच जित्रम्तस्मिनं बरिवसितरी तवच चरणयू रनकस्यापनिूना नत्ति भवति शिरासात्व त्यययवनती हे वर्दानी संकर विभुवन को वसवर्ती बनाने वाले बालासुर नेंद्र की अपार परमोच संपत्ति को भी जो अपने समक्ष नीचा कर दिया वहाँ आपके चरणों के सरणागत से हुआ कुछ बालासुर के विशे में कोई आश्यर की बात नहीं है क्योंकि आपके समक कार की उन्नती होती हैं अकांड ब्रहमांड चय चकेत देवाशुर क्रिपा विधेय स्यासिदास्त्रे नयना वेशं सम्रितावत सरकल मास कंठे तावना कुरूते नस्रियम हो विकारो यपे स्लाग्यो भुन भया भंग व्यास निनहा हेत्रिनत्र संकर समद्र मन्थन से उत्पन विश्की विशमज्वाला से असमय में ही ब्रहमांड के नाज के भैसे चकित दियोगा और दानों उपर दयारद्र होकर विश्पान करने वाले आपके कंठ में जो काला पन नीला धब्बा है वह क्या आपकी सोभा नहीं बढ़ा रहा है अर्था महो पकार के कारिश्योत्पन होने के कारण और अधिक सुभा बढ़ा रहा है वस्तुद्र संसार के भैको दूर करने के स्वभा वाले महापुर्शों का विकार भी प्रसंशनिय होता है असिद्धार्था नैवं क्वची दपी सदिवा सुर्णरे निवर्त अंते नित्यम जगती जैनु यश्य विशीखा सपस्य ननिश त्वामीतर सुर्शाधारण मभूत इस्मरिस्मर्त व्यात्माने वसीशु पत्य परिवव हे जगदेश जिसका आम देव के बाण देव असुर्यवं नर्समुहरू विश्व मेनित के विजीता रहे कहीं भी अस्पल होकर नहीं लड़ते थे वहीं काम देव जब आपको अन देवताओं की समान जिय समझने लगा तब आपके देखते ही वह इस्वृती मात्र सेश र महिपादा घाताद प्रजती शाषा संसय पदम पदम विश्णोर भ्राम्याद भोजप रिगरोग्ल ग्रण गणं बहूरद्योरद्योरष्ट्ययं यात्यने व्रिदजटा ताडी ततता जग्र दक्ष्याय तम नडसी ननू वामाय विभुता है इस जब आप तांड और नर्तन करते हैं तब आपके पैरों के आगात चोड से प्रित्वी अचानेक संसय संकट को प्राप्थ हो जाती है, आकास मंडल के ग्राण चत्रतारे आपकी घूमते हुए भुजडंड की छोड से फूरित हो जाते हैं, आता आकास मंडल ही संकट हो जाता है स्वर्ग आपकी कुली होई विक्री जट्राओं के किनारों की चोड़ से वारंबार दुखदी सिति को प्राप्त हो जाता है यह जबी आप जगत की प्रक्ष्या के लिए तांडव करते हैं फिर भी आपकी प्रभता तो वाम छोब हो ही जाती है सच है संपत्ति वा रागन गुणि कफेनो दामा दग्मारूचे प्रवाहु वारायह प्रेशतल्दो द्रिष्ठ सेर सेते जगद्वी पाकारं जलदी बलयं तेना कृता भी तेने नैवन नेवं ध्रिदा महियं दिप्यं तव अपो हो है जगदेश समस्ता कास में फैले तारों के सद्री से फे प्रवाला जो गंगाजल का प्रवाह है वहां आपके सिर पर जलबिंदू के समान छोटा दिखाई पड़ा और सिर से नीचे गिरने पर उसी जलबिंदू ने संब्द रुपी करधनी वलय के भीतर संसायर को जूइब के समान बना दिया बस इसी से आपका दिप्य शरीर आंगे चंद्रार को रत चरणड पाड़ी शरीती जिदक्षोस्ते को यंद्रिपूर द्रिणमा डंबर विधीर विधेयं किडे आंतियो न खलू पर तंत्रा प्रवोधिया हे पर्मेश्वर त्रिकुरारी सोर रुपी त्रिण को दग्ध करने के चुक आपने प्रिथ्वी को रत ब्रह्मा को सार्थी सुमेर परवत को धनुस चंद्र और सुरी को रत के दोनों चक्के और चक्रपाड़ी विश्णू को जो बाल बनाया तो यह सब आडंबर समारंब करने का क्या परुजन था सर्व समर्थ आप उसे अपने इच्छा मात्र से जला सकते हैं सकते थे नेच्या ही आपने वस्वर्ती हाथ में स्थित खिलोनों से खेलती हुई स्वर की बुद्धी पर आधे नहीं होते अर्था तो आश्वतंद्र रूप से अपने खिलोनों से खेलती रती है हरिष्टे साहत्रम कमल बलिमाधाय पदयो पदयोर देकोन दस्मिनम निजमूद हरन नेत्र कमालम गतो भक्त युत्रे कपणते मसो चक्रव कुशात्रायान रक्षाय त्रेपूर हर जागर्ति जगताम हे त्रिकुरारी भगवान विष्णू ने आपके चर्ण में एक हजार कमल चढ़ाने का संकल पिया था उनमें जो एक कमल कम पढ़ गया तो उन्होंने अपना हे नेत्र कमल उखार कर चढ़ा दिया बस उनकी यही भक्ति की पराकाश्ट्या सुधर संचक्र का स्वरूप धारन कर त्रिभवन की रक्षा के लिए सदा जागरूख है अगवान संकर ने प्रसंद होकर स्री विष्णू को चक्र प्रदान कर दिया जो विष्व का सरक्षार अनुग्रह निग्रह द्वारा करता क्रतो शुप्ते जाग्रत त्वमसी फल योगे क्रतुमता को कर्म प्रधवस्तं फलती पुरुसाराधन अम्रिते अतस्त्वामस्तं प्रक्ष क्रतुशू फलदान प्रती भुवं सुरुतावस्रत्धा बदध्वा देळ परिकर कर्मसू जनहा हेत्र पुरारी बिना फल दिये ही यज्याद के समाप्त हो जाने पर ये जिकरताओं का ये दिफल से संबंद करने के लिए फल दिलाने के लिए आप ततपर रहते हैं कर्म तो करने के बाद नश्ट हो जाता है वहां जड़ है अता चेतन परमिश्वर की आराधना के बिना व हे जिकर्मे ततपर रहते हैं क्रिया दक्षो दक्षा क्रतूपति रधे स्तास्तनु भृता म्रिशीडा मारते ज्वयं सरद रद सदस्या सुर्गणा क्रतू भेशा स्त्वत्व क्रतू पल्वीधा नभ्या सनीनु द्रुमकर्दू स्रद्धा विधूरम भीचाराई ही मखा हे सरणदाता संकर कार्यमि कुषल प्रजाओं का प्रजाजनों का स्वामी प्रजापति दक्ष यज्ज का यज्मान क्रतूपति बनाथा त्रिकालदसी रशीगण याज्जिक यज्ज कराने वाले होता आज थे दियोगण यज्जिके सामान सदस्य थे फिर भी यज्जिके विद्वन्स हो गया अतह यह निश्चित है कि अश्रध्धा से किये गाई यज्य कर्म करता के विनास के लिए ही सिद्धियो तेह दक्ष ने श्रध्धा वर्जित यज्य किया था प्रजानाथम नाथम प्रसभम अभीकम स्वाद्वेतरम गतम रोहित्भुता रेरमये पुशु मृषयस्य वपुशा धनुष्य पाडेर याताम दिवम पेच्ष पत्रा कृता ममुं त्रसंतम तेयत्या पेत्या यतिना मृःग व्याधर भशा ये स्वामी ने एक बार कामो ब्रह्मा ने अपनी दोईता से हट पुर्वग रमण करने किक्षा की वालज्या से मृगी बनकर भागी तब ब्रह्मा भी मृग बनकर उसके पीछे दोड़े आपने भी उन्हें दन देने के लिए मृग के सिकारी के विएक के समान हाथों में धनुस लेकर बार चला दिया स्वर्ग में भी जाने पर ब्रह्मा आपके बार से भैवित हो रहे हैं उन्हें बार ने आज भी नई छोड़ा अर्थात ब्रह्मा मृग सिरा नचत्र बनकर भागे तो बार आर्द्र नचत्र बनकर आज भी पीछा करता है एक दोनों आकास कंडल में आगे पीछे देखे जा सकते हैं यहां पाराणी कथा है कि एक बार ब्रह्मा अपनी दुईता संध्या को अत्यंत रूप लावणवती देकर मोहित हो गए उन्होंने उपगमन करना चाहा संध्या लज्ज्या के मारे म्रिगी बनकर भाग चली ब्रह्मा ने म्रिग थाल लज्जी थोकर ब्रह्मा म्रिक्सिरा नस्ट्र हो गया फिर रुद्र का बाण भी आर्द्र नस्ट्र हो कर उनके पीछे भाग में लग्या वहां आज भी उनके पीछे लगा हुआ दिख्ता स्वला वैल्या संसे आद्रित अनुष्या महना यत्रिडवत पूरा प्लोष्टम द्रिष्टवा पूर्मतनं पुष्पा योधं वी यदिष्ट्रेय देवियम नीरत देहार्ध घडना दैवती त्वावध्या वद्वर्ध मुद्दा इहूतया हे दृप्रारी हे यम्निय परायन हे वरत संकर अपने सांदर से श्यूपर विजय प्राप्त कर लूँगा इस संभावना से हाथ में धनुस उठाया हुए काम देव को सामने ही तुरंता आपके द्वारा तिलके की भात भस्म होता हुआ देखकर भी ये देवी पारवती जी अर्धनारिश्वरादे श शम्षाने स्वाक्रिडास्मरहरं पिशाचा सहचरा सहचा सहचरा जीता भस्मालेप अच्ट्रगपेंडेकरोटी परिकरा अमंगलयम शीलमतव भुति नामय वम खिलम तथा पेश्मरत रड़ां बरदम परममंगलमसेः कामरिपो ये बरत संकर आप समसानों में क्रिनार करते हैं प्रेद पिचास गण आपके साथ हैं चिता की भस्म आपका अंगराग है आपके माला भी मनुष्ट की खुपड़ियों की है इस प्रकार यह सब आपका अमंगल सुभाव स्वांग देखने में भल ही या सुभो फिर भी स्मरण करने वाले भक्तों के लिए तु आप परमंगल में ही हैं है प्रभो संदम आल साथनों से संपन यमी लोग सास्त्रों पदिष्ट बीदी से वायू रुक कर प्रायाम कर रैकमल में बहिर मुखी संकल विकल्प विकल्पात्मक मन को सभी वृत्तियों से सुन्ने करके अपने वीतर जिस किसी भी लग्चा आनंद रूब्रम परम ब्रम चिन मात्र तत्तकादर संकर रोमान चीत हो जाते हैं और उनकी आखे आनंद के आश्वों से भर जाती हैं उस समय मानों वे अम्रित के समुद्र में आओ गाहन कर दिव्यानंद का अन्भो करते हैं वा निर्गुनान सरूब ब्रह्म्हा निश्यरूप से आप भी हैं त्वामरकस्त्वमं सुमस्त्वमं सिपवनस्त्वमं हुत भः श्वमापस्त्वमं व्योमत्वमू धरणे रात्मा त्वमितिच्या परिचा चिननामेवा वई पणितावे भृतंगिरा बिद्वान परिपक वुद्धि वाले प्रावण विद्वान आप सुर्य हैं आप चंद्र हैं आप पवन हैं आप अगनी हैं आप जल हैं आप आकास हैं आप प्रित्वी हैं आप आत्मा इस प्रकार की सिमिती अर्थ विक्दवाडी आप की विश्व में कहते रहें पर हम तो भी विश्व में ऐसा कोई तत्व वस्तु नहीं देखते जानते जो स्वयम साक्षाद आप नहुँ रैति स्त्रो ब्रितति स्त्री भो नाम थोद्री नपीशूरा नकारा दैर वेडे स्त्री वीर एद्या ज्यति अडविक्रित तोरियमति धाम धनि वीर वर्णधान मडोवी समस्तम व्यस्तम तासरण प्रिथक प्रिथक अच्छर वाले आकार उकार मकार रूप से तीनों वेड़ रीकिय जू साम तीनों अस्था ज्याक्रत्वापन सुसुष्ति तीनों लोग स्वर्ग भूमी पाताल तीन द्योता प्रम्हावित नुम्हेज तीन सरीर इस्तोत सुक्ष्म कारण तीन रूप विश्वत तैज़स्प्राग आज की रूप में आपका ही प्रतिपादन करता है तो आपने अभियों के समिस्ट समस्त रूप ओम से निर्विकार निस्कल्ती नवस्था यम्त्री पुटियों से रहीत आपके तुरीश रूप की सुक्ष्म ध्वनियों से ग्रहन कर अस्तताभे में जानावेते यदावे धानाश्ट कमीदं अमोश्मन प्रत्तेकं प्रविचरितं देवं सुरूते रपे त्यायास्मे धामने प्रवेहेता नमस्योयस्मी भवते ये महादेव आपके जुआट, अविधान, नाम, भौ, सर्व, उद्र, पसुपति, उग्रम हादेव भी मिसान है उन्मे प्रतेकं बेद मंद्र भी परियात मात्रां करते हैं और बेदानुगामी पुराण भी इन नामों में विचरते हैं अर्था बेद पुराण सभी उनाठ भूनामों का अच्से प्रतिबाघन करते हैं तर्म प्रीय यों प्रत्यक्स उमस्षय जगत की आस्ठ्रयय आपको मैं साश्टांग प्राम करता हूं प्रतियो इतलती दोटत्य करता हूं अति निकटवर्ति और एकांत निर्जन बनविहार के प्रेमी आपको प्रणाम है अति दूरवर्ति आपको प्रणाम है हे कामार्यति लगू सुक्ष्वरूबधारी आपको प्रणाम है हे अतिमहान आपको प्रणाम है हेत्रिनित्र व्रिद्धतम आपको नमस्कार है अत्यन्त इवप आपको प्रणाम है सर्व सरूप आपको नमस्कार है परोक्ष प्रत्यक्ष पत्सि परे अनिवर्चनिय सबके अधिस्ठान सरूप आपको नमस्कार है बहुलरसे विशोत्पतत्तो भावाय नमुनमा प्रबलतवं से तत्संहारे हराय नमुनमा जनसुख कृते सत्तो द्र्यक्तो मृडाय नमुनमा प्रमाह से पदेने त्रै गुंडे सीवाय नमुनमा बिश्व के सिष्टी के लिए रजो गुन की अधिकता धारन करने वाले ब्रह्मा रूप धारी आपको बारं बार नमस्कार बिश्व के संहार करने के लिए तमो गुन की अधिकता धारन करने वाले हर रुद्र रूप धारी आपको बारं बार नमस्कार समस्ध जीओ के सुखपालन के लिए सत्तो गुण की अधिकता धारन करनी वाले बिश्मो रूब धारी आपको बारं बार नमस्कार श्वम प्रकास मोक्ष केली तृबुडाते समस्द द्वेदचे त्रहित मंगल मैद्वेद आप श्यू को बार बार नमस्कार क्रिस्परी नती चेता क्ले सबस्यम क्वाची दम क्वाचा तो गूलसी मुला लंगिनी सश्वदी देती चकीदा मामने गृतम माँ भक्ती रा धाद वरत त्यनडो योज्तो आक्या फूष्पो पहारं हे वरत शिव अविद्याज कष्टो के वशिभूत अल्प सक्ती जुगते कहां तो हमेरा चित्त और कहां संपुन गुणों की सीमा के बाहर पहुंची सदा रिकाल स्थायनी आपके रिध्धी निहोती दोनों में बहुत असमानता है इसी भैसे ग्रस्त आपके चर्णों की भक असेत गेरे समंशात कजलं सिंधु पात्रे सुरतरु अर्शाखाले खनी पत्र मुर्वी लिखती यदे ग्रित्वा सारदा सर्वकालं तदपीत गूला नाभीशं पारम नयाते हे इस यदिकाले पर्वत की समान स्याही उष्ट्रमद्र की दावातों कल्वरुक्षिकी साख कि कलम बने प्रुथ्वी कागज बने और इन साधनों से यसरस्वती स्वयम सरवदा जीवन परियंत आपके गुणों को लिखें तब भी वे आपके गुणों का बखान पार नहीं पासकेंगे अशूर सुर्मूने इंद्रे राची सेंद्रे मौले रग्रधी दगुणभाईमो निरगुणशे स्वरस्या सकल्गणवरिष्टन पुष्याजंता इधानों रूची रमलत पृत्त्य इस्तोत्रमेत चजकार इस प्रकार सीव के सभी गणों में स्रैश्ट पुष्विदंत नामगंधरों ने दैत्यने इंद्रो सुरेंद्रो या अम्मुने इंद्रो से पोजी समस्ति गुणों से पाइपुण होते हुवे भी निरगुण जग्दिश्वर चंद से खर भगवान से जीकी इस सुन्द परम्भक्त्वा सुद्य चिति पुमानिय स्वभाति स्युलो के रुद्र तुल्या तथात्र प्रचूरतर धनायू पुत्रावान कृति रमाश्य जो व्यक्ति पवित्रंदाकरन खृतै से परम्भक्ति के साथ भगवान संकर के प्रसंशनि इस्त्रोत का नितिपाठ करता ह है वो इस लोग में पर्याप्त धनयम आयू को पाता है उत्रवान और रसस्वी होता है अधाम्रित्यू के बाद शीव लोग को प्राप्त कर शीव के समान आनंदमग्न रहता है महेशानान नापरो दियू महेमनूना पराश्त दि अघूरान नापरो मंत्रो नादरी तत्वम गुरू परम्त महेश्वर से बढ़कर कोई देवता नहीं है इस्यू महेमन स्त्रोत से बढ़कर कोई स्त्रोत नहीं है अघूर मंत्र ओम नमस्रिवाय से बढ़कर कोई मंत्र से बढ़कर को इत्त तुनने होता किछ दान अम तपस्धिर्थम ज्यान मियाज्या दिकाक्रिया चुब मस्ट को बोघ्ली नश्ट जान्र हूंसकों принцип सकते कुशो मदस्ण नामं सर्व गंधर्व राज शिसु ससी धर मौलेड़ देव देवस्य दाश सखलू निजा महें नूम्रश्ट एवाश्य रूशा इस्ता वन्विद मकार्थिद देव्य देव्यम महेवन बालचंद्र को सिर्परधारन करने वाले देवाज देव महादे प्रवू का राजा था इन शिव जी के कोप से अपने आईश्वर से चीवत हो गया था उसके बाद उसने इस परमदिव्य शिव महें निस्त्रोध की रचना की जिस्य पुना उसने उनकी क्रिपा को प्राप्त की शुर्बर मुनी पुज्यम स्वर्गमोक्षे कहेतू पठती यदी मनुस्य प्राण जलेर नान्या जेता प्रजिती शिव समीपं किन्नरे इस्तु यमान इस्तवना मिधा मामोगं पुष्पजन्त प्रडेतमं यह मनुस्यात जोड़कर एकाग्रचित से देवताओं मुनियों के पुज्य स्वर्गमोक्षे को देने वाले पुष्पजन्त प्रचित इस अमोग अवस्य फल देने वाले इस्तु रोट का पाठ करता है तो वह किन्नर से इस्तुती प्रसंसा प्राप्त करता हुआ भगव पम्यम्मनुहारी शिव में स्वर्वर्णनम पुष्पदंतरचित इस्तम्पूनिश्त रोट आज से अंतक पवित्र है अनुपम है मनुहर है शिव मंगल में है इसमें श्वर्शिव का वर्णन है एत्तिसा वां मही पूजा स्रीम चंकर पादियों अर्पिता तेन सदाशिव उस पुष्पदंतरचित इसमें पूजा स्रीमा संकर के चर्णों में समर्पित की उसी प्रकार मैंने भी पाठ रुपी पूजा समर्पित की है अता इससे सदाशिव मुझे पर भी प्रसंद हो तो तत्वम्न जानामी की द्रीश वास्मी महादिव ताद्रिश आ आपका तत्वास्त्विक रूप नहीं जानता आप कैसे हैं इसका ग्यान मुझे नहीं है आप चाहे जैसे हूँ वैसे ही आपको बारंबार राम है एक आलम दी कालम वात्री कालम या पठे ना नरह सरोपाप बिनेर मुक्त शिवलों के महियत जो मनोश्य शिव महिमनिस्वत का पाठ एक समय दोनों समया तीनों समय करेगा वस्तमस्त पापो से सुटकारा पाकर सिवलोक में पुजित होगा श्रेप पुष्प जनता मुख पांका जनेर गतेन इस्त्रो त्रेण गिलेंबा हरेड हर केड कंठस थे तेन पठे तेन समाही तेन चो प्रेडितो भवती दुख कमल से निकले हुए पाप हारी श्यू जी के पिर इस इस्त्रोत को कंठस्त याद कर एकाग्रचित मनयोग से पाठ करने से समस्त प्राणियों के स्वामी महेश बहुत प्रसन्न होते हैं ये तेस्यों महें इस्त्रोत हाँ